Anti narcotic cell द्वारा 728 ग्राम हेरोइन और रुपए की बरामदगी के साथ 3 ड्रग तस्कर गिरफ्तार। बाहरी उत्तरी जिला पुलिस द्वारा नशीली दवाओं के तस्करों पर नजर रखी जा रही है और उनके खिलाफ नियमित और कड़ी कार्रवाई कर रही है। बता दें कि 2 अप्रैल को थाना Narela औद्योगिक क्षेत्र में नशीली दवाओं की आपूर्ति के संबंध में गुप्त सूचना मिली। जानकारी के मुताबिक टीम मकान नंबर F172 JJ colony Bawana के पास गली के कोने पर पहुंची। मौके पर पहुंचकर मुखबिर ने गली में एक घर के बाहर खड़े एक व्यक्ति की ओर इशारा किया और उसकी पहचान राजेंद्र के रूप में की गई। कुछ देर इंतजार करने के बाद जब वह व्यक्ति घर के अंदर जाने लगा तो टीम ने उसे पकड़ लिया। पूछताछ में उसने अपना नाम राजेंद्र उर्फ यूसुफ बताया। तलाशी लेने पर उसके पहने हुए जीन्स की दाहिनी जेब से काले रंग की पॉलिथीन बरामद हुई। बरामद काले रंग की पॉलिथीन से एक और पारदर्शी पॉलिथीन पैकेट मिला, जिसमें हल्के भूरे रंग का पाउडर जैसा पदार्थ बरामद हुआ। बरामद पदार्थ की पहचान हेरोइन के रूप में हुई, जिसका वजन 520 ग्राम था। इसके बाद आरोपी राजेंद्र उर्फ यूसुफ के घर की तलाशी ली गई, जिसमें मकान की पहली मंजिल पर एक कमरे से 5 लाख रुपए बरामद किए गए। जिसके बाद FIR के तहत पुलिस स्टेशन Narela औद्योगिक क्षेत्र में मामला दर्ज किया गया और आरोपी राजेंद्र उर्फ यूसुफ को गिरफ्तार कर लिया गया है। पूछताछ के दौरान आरोपी राजेंद्र ने बताया कि उसने बरामद मादक पदार्थ भूरे निवासी विष्णु गार्डन से खरीदा था और इसे अपने एक ग्राहक नवाब निवासी जेजे कॉलोनी बवाना को दिया था। इसके अलावा उसने दावा किया कि उसे गिरफ्तार किया जा सकता है। आरोपी भूरे और नवाब को उनके ठिकानों यानी ख्याला और जेजे कॉलोनी बवाना से गिरफ्तार किया गया, जहां और भी अधिक मात्रा में हेरोइन बरामद की जा सकती थी। आगे की जांच के दौरान दिनांक 4 अप्रैल को पुलिस हिरासत में लिए गए आरोपी राजेंद्र के निशानदेही पर छापेमारी की गई और आरोपी भूरे को गिरफ्तार कर लिया गया। पूछताछ में आरोपी भूरे ने बताया कि उसने फैक्ट्री में रखे बैग में कपड़ों के नीचे हेरोइन रखी है। इसके बाद पुलिस ने उसके बताए ठिकाने से हरे रंग के रेक्सिन बैग से 100 ग्राम हेरोइन बरामद की। बरामद पदार्थ को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया तथा अभियुक्त नवाब सलाम को उपरोक्त मामले में गिरफ्तार कर लिया गया। फिलहाल सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर आगे की जांच की जा रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.